भौतिक जो katha है ये तो बंधन का कारण है, ये भी katha है, लेकिन ये जो katha है ये चिन्मय है। भगवत जगत के जो चिंतन है वो तो हम जैसे मादृश जीव जैसे वो भगवत चिंतन करने में असमर्थ है। कहाँ से चिंतन करेंगे? कलिकल्मष चित्तवृत्ति मलिनता, इस तरह से नाना प्रकार अवसादग्रस्त, दुर्दशाग्रस्त, नाना प्रकार भोग्य पदार्थ में दृश्यमान जागतिक वस्तु पदार्थ में आसक्त चित्तवृत्ति, ऐसे कलुषित चित्त लेकर के चित्त जगत का वो शरण मनन कैसे हो सकता है? भगवत चिंतन करो, चिंतन ऐसे थोड़ी होता है। तो भगवान कृपा करके जो चिंतन, सहज चिंतन जैसे हो सकता है, क्योंकि चित्त जगत के चिंतन कदापि संभव नहीं है। तो भगवान आते हैं, आकर के वो चिन्मय लीला, भौम लीला, नरोचित लीला प्रकटन करते हैं भगवान। जो हमारी जो ये जीवन चरित, जीवन गाथा, ये तुम चिंतन करो, सरल है। देखने में लगता है मनुष्योचित कर्म, लेकिन ऐसा नहीं है। ये चिन्मय है, दिव्य है, इंद्रियातीत है, गुणातीत है, ये अलौकिक है, ये अनुभव वेद्य कृपा साध्य। यहाँ इसलिए भगवान आते हैं, मनुष्यचित लीला करते हैं, जैसे राम लीला में भगवान आए हैं, मनुष्यचित लीला, मुग्ध, प्राकृत मुग्ध मनुष्यवत भगवान आचरण करते हैं। कभी कभी उनके लीला देख करके सब बहुत भ्रमित हो जाते हैं, समझ नहीं पाते हैं क्या ये पूर्ण ब्रह्म सनातन जो इस तरह से प्राकृत मनुष्यवत अज्ञ, भगवान तो सर्वज्ञ है, तो भगवान तो अल्पज्ञ नहीं है, सर्वज्ञ विभु है, सब जानते हैं, सब समझते हैं। लेकिन यहाँ भगवान मनुष्य प्राय मुग्धता स्वीकार करके, लेकिन ये स्वीकृति, ये जो मुग्धता है, ये ऐसे नहीं है, हमारे जैसे नहीं है, ये जुगमया कृत, जुगमया अपनी निजी शक्ति, अंतरंग शक्ति, चिन्मयी शक्ति और शक्ति से भगवान खुद ही उस लीला शक्ति के द्वारा अपने को आवरित करके लीला प्रकटन करते हैं। भगवान मुग्धता और सर्वज्ञता, ये भौम लीला में भगवान में जुगपत विराजमान है, मुग्धता और सर्वज्ञता। भगवान को जानते नहीं है, मुग्ध है, ऐसा हो सकता है भगवान जानते नहीं है।
रामलीला में भगवान रामचंद्र सीता जब रावण ने ले गए हैं, तब विरह विधुर होकर के प्राकृत एक स्त्रीण मनुष्यवत भगवान ऐसे लीला कर रहे हैं। उनकी अश्रुधारा, उनकी व्याकुलता, उनकी ये चेष्टा देख करके हनुमान तक प्रभावित तो हो गए, समझ नहीं पाए जो ये क्या पूर्ण ब्रह्म सनातन भगवान अखिल रसामृत आनंद घन विग्रह, क्या ये भगवान पूर्ण ब्रह्म सनातन है, न कि हम दूसरे किसी के पीछे हम इस तरह भ्रमित होकर के भगवान मान करके ये जोगमाया शक्ति ही इस तरह से भ्रमित करते हैं, क्योंकि माया शक्ति हनुमान जी को भ्रमित कर नहीं सकते हैं। माया शक्ति के वहाँ प्रवेश नहीं है, है ना। हाँ, चिन्मयी शक्ति, वो शक्ति भी इस तरह से भ्रमित करा देते हैं, है ना। ये बड़ा अद्भुत सर्वज्ञता और मुग्धता जुगवत भगवान के भीतर विराजमान रहता है। अद्भुत चमत्कृति, ये लीला विनोद अद्भुत चमत्कृति जो कि मनुष्य ये समझ नहीं पाते हैं, लेकिन है ये चिन्मयी लीला, ये दिव्य लीला, ये आनंदमय लीला, ये सच्चिदानंद लीला, ये जोगमायाकृत, ये अनुभव वेद्य कृपा साध्य। भगवान कृपा शक्ति जिनको विदित कराते हैं वही जान सकते हैं। नाहं प्रकाश सर्वस्व जोगमाया समावृता मूलयं न विजानाति लोकमाम अजम अव्ययम। मतलब मूढ़ व्यक्ति थोड़ी जान सकता है, जोगमाया द्वारा मैं समावृत रहता हूँ। तो आप कहेंगे तो भगवान नाटक करते हैं, जो लीला करते हैं, रामचंद्र जी जो ऐसे लता गुल्मो ज्योतिका मालती सब पकड़ के इस तरह से रुदन कर रहे थे, जैसे एक प्राकृतिक स्त्रीण मनुष्यवत अश्रुधारा से वक्षस्थल को अभिषिक्त कर रहे हैं, ऐसे व्याकुलता हनुमान जी को बार बार पकड़ करके छाती में भर करके, हनुमान तुम छोड़ के इस सुख संतप्त सागर से हमको उद्धार करने वाला और कोई नहीं है, कैसे भी हो तुम सीता के खबर ले आओ। हैं? हनुमान जी देखते हैं, देखो पूर्ण ब्रह्म सनातन ये सर्वज्ञ है, ये अल्पज्ञ थोड़ी है, हमारे जैसे मुग्ध थोड़ी है कि भगवान जानते नहीं है। अच्छा आप ये कहिए तो भगवान जब ऐसे लीला करें तो क्या ये नाटक है? भगवान रो रहे हैं ये नाटक है? रो रहे हैं ये नाटक है? सत्य नहीं है, जानते नहीं है भग, भगवान जानते नहीं है, भगवान सब जानते हैं, तो ये भगवान का नाटक है। बोलते हैं नाटक नहीं, ये नाटक नहीं, यही है चित्त शक्ति के द्वारा भगवान जो लीला करते हैं, कभी मुग्धता कभी सर्वज्ञता, लीला विनोद के लिए। अगर लीला आनंद अनुभव करने के लिए भगवान तो बहुमूल्य लीला करते हैं ना। अगर यहाँ मुग्ध नहीं है तो वो आनंद लीला नहीं। जैसे मान लीजिए कृष्ण भगवान लीला कर रहे हैं दिव्य vrindavan के वृंदारण्य शरद पूर्णिमा रजनी में समस्त सखियों के साथ लीला विनोद कर रहे हैं, आनंद कर रहे हैं। कृष्ण आंख में चोली खेल रहे हैं सखियों के साथ। कृष्ण के आंख बंधन कर दिए हैं सखियां। अब चंद्र किरण में सब ऐसे लता गुल्म आदि अद्भुत दिव्य vrindavan की अद्भुत शोभा क्यों? वो तो षड ऋतु वन है ना, वो तो ये प्राकृतिक जगत के ऐसे नहीं है, वो तो चिन्मय दिव्य, हर वृक्ष लता आदि सब चिन्मय, वहाँ जड़ वस्तु है ही नहीं। एक लीला सामने आ गया है, थोड़ा सा वर्णन करूँ ना, थोड़ा सा वर्णन करूँ, आ रहा है मन में थोड़ा सा भगवान की जो लीला इस संबंध में थोड़ा सा। तो भगवान के कृष्ण के आँख को बंधन कर दिए सखियां, आप लता गुल्म आदि झाड़ी में छुप रहे हैं, ललिता विशाखा आदि, उनको ढूंढ के निकालना पड़ेगा। आप कू आवाज देंगे तब जाके पट्टी खोलेंगे। पट्टी खोल दिया, अब राधा रानी को ढूंढ के निकालना है। राधा रानी छुप जाएंगे, कृष्ण पकड़ेंगे। कृष्ण तो पट्टी तो खोल दिया, आप वन वनांतर में लता गुल्म झाड़ी में घूम रहे हैं, इधर से उधर से, पता ही नहीं चल रहा कहाँ गए राधा रानी। तो वहाँ जो लता गुल्म आदि वो भी सब सखी है, वो सब चिन्मयी शक्ति, लीला शक्ति। वहाँ लता गुल्म आदि वो भी कीर्तन करते हैं, वो भी साजा बाजा बजाते हैं, उसमें से ध्वनि निकलती है, वो सब सखी हैं। और सखी तो पंचविधा सखी, सखी प्रिय सखी, प्रिय नर्म सखी, प्राण सखी, नित्य सखी। जो प्रिय सखी है वो कृष्ण राधा स्नेहादिका, और जो साधारण सखी है कृष्ण स्नेहादिका, कृष्ण पक्ष के सखियां है। कुछ लता गुल्म आदि है कृष्ण पक्ष के सखियां, कुछ लता गुल्म है राधा रानी के पक्ष के, ऐसे भी ऐसे हैं। आप कृष्ण क्या करेंगे, एक अपने सपक्ष के जो सखी हैं ऐसे लता, उसको कह रहे इस सखी बता देना राधा रानी किधर गई है, है ना। तो एक शाखा वो कृष्ण स्नेहादि का ना, कृष्ण से ज्यादा प्रेम रखते हैं, यह है साधारण सखी सखी। और प्रिय सखी है समस्नेहा, राधा रानी में जितना प्रेम कृष्ण में भी उतना प्रेम, समस्नेहा। और प्राण सखी है सपक्ष, राधा रानी का ही संग रहते हैं, राधा रानी का ही समर्थन करते हैं, ये है सपक्ष, विपक्ष, सुहृद पक्ष, तटस्थ पक्ष, चार पक्ष है सखियों का। राधा रानी के सपक्ष है जो रूप मंजरी आदि, विपक्षा चंद्रावली आदि, सुहृद पक्षा ललिता आदि, है तटस्थ पक्ष श्यामला शैव्य आदि। ये यह है लीला उपकरण। लीला के माधुर्य पुष्टि के लिए ऐसे हैं। ये कोई कह सकते नहीं है जो ये नून है, ये कमी है, ये ज़्यादा है, ऐसा नहीं। जैसे एक बगीचे में बहुत सारे फूल जब रहता है तभी जाकर के बगीचे की शोभा। एकमात्र फूल है सुंदर, मतलब सभी गुलाब है, एक ही रंग का गुलाब, कोई देख करके दोबारा देखेंगे नहीं, है ना? देखेंगे, हाँ बहुत सुंदर फूल बस। लेकिन जब नाना प्रकार उसमें घटिया भटिया नाना रकम नाना प्रकार के फूल, तो देखो बगीचे की शोभा देखते रहते हैं, आके देखेंगे अरे बाबा ये, ये फूल, अच्छा अच्छा। ऐसे ही ये उपकरण है, लीला उपकरण, लीला रस माधुर्य पुष्टि के लिए इस तरह से भगवान लीला करते हैं ना। तो राधा रानी के कृष्ण के पक्ष के जो सखी है लता, कृष्ण जाके कहते हैं सखी बता देना कहाँ किधर गई है राधा रानी। तो एक तो शाखा एक दिशा निर्देश करके इस तरह से फेंक दिया, तो एक शाखा माने वो लता की एक शाखा, हाँ फेंक दिया। आप कृष्ण समझ गया इधर गई है, तो वो लता के दिशा निर्देश अनुसार वो उस दिशा लेकर के कृष्ण चुपचाप जा करके राधा रानी को पकड़ लिए। पकड़ लिए तो राधा रानी बड़े असंतुष्ट हो गए। भाई आया हम खेलेंगे नहीं, हम खेलेंगे नहीं, हम भाई खेलेंगे नहीं, हम क्यों क्या हुआ? सब सखी लोग आके नहीं मैं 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 खेलूंगा नहीं, मैं खेलूंगा नहीं। और क्यों क्या हो गया? कोई सखी ने बता दिया है हमने यहाँ छुप गए हैं। नहीं इसका इतना समय ये कैसे, ये ज्ञान इनका थोड़ी है, ये ये गोचरण थोड़ी है, ये हमको ढूंढ के निकालेंगे, इतना दिमाग थोड़ी है, हो ही नहीं सकता, जरूर कोई सखी ने बता दिया। ए ललिता तूने बताई? नहीं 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 राधिका मैं तो नहीं बताई। विशाखा ना कोई नहीं, नहीं नहीं किसी ने बताया है, जरूर बताया है। ये लीला आनंद। फिर जाके राधा रानी ऐसे देख रही है, किसी ने तो बताई है, किसी ने किसी ने देखते देखते देख लता की शाखा वहाँ ऐसा दिशा निर्देश करके पड़ी है। तो राधा रानी समझ गई है, लता का ऐसे उठा के ऐसे मुड़ के, खबरदार फिर कभी बताई तो, है ना। ये लीला ऐसी है। तो यहाँ मान लीजिए भगवान सर्वज्ञ है, क्या ये आनंद रस भगवान आंख मूंद के जान रहे हैं कहाँ राधा रानी है, तो जाके बात पकड़ लेंगे। और राधा रानी भी आंख मूंद के देखते हैं वो आ रहे हैं श्याम सुंदर, हम दूसरा जगह छुप जाएंगे, है ना। तो ऐसे होता नहीं है, ये लीला ऐसे होती है। भगवान मुग्धता स्वीकार कर लेते हैं, पूर्ण मुग्धता, प्राकृत मनुष्यवत, नहीं तो लीला होगी नहीं। लीला माने ही है, लीला माने ही मुग्धता, मुग्धता बिना लीला शब्द है नहीं। जहाँ मुग्धता है वही लीला है। कृष्ण लीला में भी ऐसा, राम लीला में भी ऐसा।
एक बार पार्वती जी, माता पार्वती भ्रमित हो गए हैं, भोले बाबा के साथ जा रहे हैं और रामचंद्र जी के ये प्रेम चेष्टा देख करके माता जानकी कह रहे हैं भोले बाबा को, हे नाथ, क्या ये पूर्ण ब्रह्म सनातन है? क्या इस तरह से एक स्त्री के लिए इस तरह से रुदन कर रहे हैं? क्या ये जानते नहीं है? क्या ये पूर्ण ब्रह्म सनातन है? ये ब्रह्म भी जोगमायाकृत, ये भी साधारण नहीं, महामायाकृत नहीं। हम लोग जो भूले बिसरे हैं, स्वरूप विस्मृति है, जान नहीं पाते हैं मैं कौन हूँ। संसार चक्र में फंसा करके दृश्यमान जागतिक देहदैहिक अनित्य वस्तु पदार्थ जो पहले था नहीं, पीछे रहेगा नहीं, बीच में आगंतुक दृश्यमान, इससे हमारा संबंध था नहीं, है नहीं, होगा नहीं, होता नहीं, हो नहीं सकता। फिर भी इसका सत्य मान करके हम इसके पीछे, इसमें रस है, इसमें ही सब आनंद है जान करके भ्रमित हो रहे हैं, घूम रहे हैं अनादिकाल से माया चक्कर में घूम रहे हैं। तो ये मुग्धता है जो वो, वो मुग्धता नहीं, यह है महामायाकृत, यह है महामाया, भगवान के बहिरंगा शक्ति, भगवान के त्रिविध शक्ति, अंतरंगा, बहिरंगा, तटस्था। अंतरंगा शक्ति, चिन्मय शक्ति, उनके त्रिविध प्रकाश है, है? सत चित आनंद, संदिनी संबित आह्लादिनी, त्रिविध प्रकाश, चित, चित शक्ति जो है त्रिविध प्रकाश, सत संदिनी, सदक सदंश संदिनी, चित अंश संबित और आनंद अंश आह्लादिनी, तीन शक्ति के मिलन से भगवान सच्चिदानंद, सच्चित आनंद, संदिनी संबित आह्लादिनी, त्रिशक्ति के मिलन से भगवान सच्चिदानंद विग्रह वहां त्रिशक्ति। फिर है बीच में तटस्थ शक्ति, ये जीव चैतन्य सत्ता तटस्थ शक्ति, ये बीच में रहते हैं, दोनों के बीच में, ये भी भगवत सत्ता। और एक है माया शक्ति, बहिरंगा अंधकार माया, जैसे हमारे पीछे छाया दिखता है ना, ऐसा ही भगवान के बहिरंगा जो है ये माया शक्ति। ये माया शक्ति कभी चीज जगत में जा ही नहीं सकती है। ये माया शक्ति ही समस्त जीव जगत को, उनको स्वरूप को आवरित करके, भगवत विस्मृत करा करके, स्वरूप विस्मृत करा करके, तुम जो भगवत सत्ता हो, तुम भगवान के अंश हो, भगवान के साथ तुम्हारे नित्य संबंध हो, अविच्छेद अखंड संबंध हो, पहले था अभी है पीछे रहेगा, किसी भी स्थिति में भगवान के साथ हमारे विच्युति होना संभव नहीं। तो मानो या ना मानो इसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता है। जो नहीं मानता है वो संसार चक्र में घूम रहा है, घूमेगा और घूमना, फिर मरोगे फिर चौरासी लाख जोनी में फिर चक्कर लगाओ ना। महाकाल स्थिर है, अथा अनंत है, अनंत काल घूमते घूमते आए हो।
ऐसे ही होता है, फिर घूमते रहो। नहीं मानोगे तो और सत्य को तुम मान लिया तो जाके इस मुक्ति का तुमको मार्ग मिल जाएगा। फिर दुखमय सागर से सत्य को अनुभव करने का जो शक्ति गुरु कृपा से, भगवत कृपा से तुमको मिल जाएगी, है ना। फिर धीरे धीरे ये संसार चक्र से मुक्त होकर दिव्य सच्चिदानंद भगवत चरण सान्निध्य प्राप्त करके तुम सदा आनंदमय आनंद दिव्य लोक में तुम जा करके वो सेवा प्राप्त करने में समर्थ हो जाओ। मानो तो बस मानना है। तो इस तरह से भगवान ये लीला प्रकटन करते हैं। हाँ, तो माता पार्वती ये शब्द कहने से भोले बाबा कहते हैं, हंस दिए हैं ये तुम देखो, तुम देखो ना जा करके। तो माता पार्वती सीता के रूप धारण करके भोले बाबा भगवान वहाँ रोदन कर रहे हैं, व्याकुल विलाप में क्रंदन, लता गुल्म आदि पकड़ पकड़ के ऐसे विलाप, ऐसे क्रंदन, अश्रु धारा से वक्षस्थल गीला हो गया, आंख लाल हो गया, देख नहीं पाता है, जैसे जगत अंधकार। तो जानकी माता जब सामने जानकी माता के रूप धारण करके गए हैं, रामचंद्र तत्क्षणात्, हे माँ पार्वती, आप कैलाश छोड़ के ये ये जंगल प्रदेश में आप कहाँ विचरण कर रहे हैं, हमारे भोले बाबा कहाँ है? बस तुरंत अंतर्धान। भोले बाबा कहते हैं तुम हमारे जननी का रूप धारण करके गए हो, आज से अब तुम्हारे तुमका हम अंक धारण नहीं कर, कर सकते हैं अब से, क्योंकि तुम हमारे मातृ स्वरूप धारण किए हो। तभी जा कर के भोले बाबा ध्यान में बैठ गए और तभी माता जान गए आप हमको स्वीकार नहीं करेंगे। ये भी लीला उसके बाद ही दक्ष यज्ञ अनुष्ठान में गए हैं। ये जानते हैं जो आप धारण, आपको हमको लीला परिवर्तन करनी है, तो वो जाके दक्ष यज्ञ में जा करके वहाँ अपने शरीर को त्याग दिए। एक नाटक है, ये लीला है, ऐसा होता है, नहीं तो लीला नहीं है ना, ये चिन्मय लीला, दिव्य लीला। तो ऐसे ही रामचंद्र जी लीला प्रकटन किए हैं, प्रकृति तो देखने में लगता है, लेकिन ये लीला जो चिंतन करते हैं, हर समय चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, वो संसार चक्र से मुक्त होकर के भगवत सान्निध्य प्राप्त करने में समर्थ हो सकते हैं। ऐसा ही कृष्ण लीला, एक ही भगवान एक ही है, दो नहीं है, दस नहीं है, वो एक ही है। जुग जुग में अपने अलग अलग रूप धारण करके आते हैं भगवान। कृष्ण लीला भी ऐसे ही लीला, रामचंद्र की जी लीला है मर्यादा पुरुषोत्तम, भगवान जब जो लीला करते हैं अति सुंदर, अति सुंदर, ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम, ऐसे मर्यादा, ऐसे सुंदर जीवन, एक सुंदर जीवन कल्पना किया जाए तो रामचंद्र के जीवन के ऊपर और कोई ना हुआ है, ना हो सकता है, ना होगा, ना ना हो सकता है। इतने इतने सुंदर जीवन होना संभव नहीं है। मर्यादा पुरुषोत्तम चिंतन करो तो, अनुसरण करो तो रामचंद्र के जीवन चरित्र, इसमें ही तुम्हारे कल्याण है। और हमारे कृष्ण है, है? लीला पुरुषोत्तम। यहाँ तो पूरा उल्टा, चोरी करते हैं, झूठ बोलते हैं, <laughs> पर स्त्री के साथ रासलीला करते हैं। यहाँ कोई भी आ जाओ, कोई भी आ जाओ, कैसे भी भाव लेकर आ जाओ, भगवान सबको छूट छुटमुट, तुम कैसे भी भावना लेकर के हमको अपनाओ। पति मानो तो पति मानो, उपपति मानो तो उपपति मानो, जैसे मानो, कैसे भी हो मानो हमको, बस हम तैयार है। <laughs> ये कृष्ण लीला, यह है भगवान माधुर्य मूर्ति है, लीला पुरुषोत्तम, वह है मर्यादा पुरुषोत्तम, है ना। और महाप्रभु है ऐसे प्रेम पुरुषोत्तम, प्रेम लेके आए हैं, जो दृष्टि मात्र ही लता गुल्मों को भी प्रेम प्रदान किए हैं, ऐसे पशु पक्षी को भी प्रेम प्रदान किए हैं। झारखंड के रास्ते में जब महाप्रभु चले हैं, तो ऐसे शक्ति संचार किए हैं जो सब सिंह, हस्ती और सब हरिण, सब वन्य जीव एक साथ महाप्रभु के पीछे पीछे प्रोसेशन प्रोसेशन करते करते सब भगवत नाम करते करते चले हैं। ऐसे हम नहीं कह रहे, इतिहास कहते हैं, हम नहीं कह रहे जो हमारे इष्ट है हम तो उनके विशेष महिमा वर्णन, ऐसे नहीं, सभी महिमान्वित, तो ऐसे कोई न्यूनता है नहीं, किसी कोई लीला में कोई न्यूनता है नहीं। जो ये लीला में न्यूनता है, ये लीला में श्रेष्ठता है, लेकिन रंग अलग, रंग अलग, उसका अलग रंग या अलग रंग, रामचंद्र जी का अलग रंग, मर्यादा उस इतना सुंदर, इतना निर्मल, वो तो कोई हो नहीं सकता है, ना हुआ है ना हो सकता है, कभी हुआ है ना कभी हो सकता है, इतना सुंदर, ऐसे सुंदर जीवन चरित्र, हाँ, तुम्हारा मन लगे उसको चिंतन करो। हैं? तो हमारे राम कृष्ण लीला भी ऐसे ही लीला, भगवान झूठ बोलते हैं, भगवान चोरी करते हैं, भगवान, तो ये कोई दोष नहीं लगता है, बहुत तो इसको दोष देते हैं, क्योंकि भगवान भगवान में सब है। मत्तः परतरं नान्यत् किंचिदस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोक्तं सूत्रे मणिगण इव। मत्तः परतरं नान्यत्, हमसे परे कोई तत्व है नहीं। अहं सर्वस्य प्रभव मत्त सर्वं प्रवर्तते इति मत्ता भजन्ते मां बुधा भाव समन्विता।
हमसे सब मया ततमिदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना, समस्त अव्यक्त जगत चराचर व्याप्त मैं ही हूँ। भगवान में ये दोष लगता नहीं क्योंकि लीला है। लीला में मान लीजिए एक जो प्रोड्यूसर है या राइटर है, वो स्वयं एक चोर का भूमिका ले लिया, चोर नाटक नाटक तो नाटक ही है, है एक अच्छा सज्जन, लेकिन नाटक में चोर का भूमिका ले लिया, उसको चोरी कर रहे हैं ऐसे, तो जो देखते हैं अरे वाह अच्छा नाटक कर रहा है, अच्छा सुंदर, उसमें तो चमत्कृति ना। तो भगवान भी ऐसे ही, ऐसे भक्त को मनोरंजन के लिए, ऐसे नहीं भक्त का मनोरंजन नहीं, भक्त के साथ भगवान भी उस आनंद को अद्भुत रूप से वो भगवान भक्त के साथ मिलकर के आनंद उफान आ जाती है। भगवान में आनंद की कोई कमी नहीं है जो और आनंद मिलते, ऐसा नहीं। आनंद तो वहाँ बढ़ने का कोई जगह नहीं है, पूर्ण आनंदमय भगवान। रामचंद्र भी पूर्ण आनंद, कृष्ण भी एक ही, भगवत तत्व एक ही है। एकमेवम अद्वितीयम, एक है और अद्वितीय है, दूसरा है नहीं। लेकिन हम जैसे मूर्ख जीव समझते नहीं है, कभी-कभी अपने अष्ट को बड़ा कर देते हैं और दूसरे को मान्यता देते नहीं, ऐसे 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 ऐसे, ऐसा नहीं है। सब भगवान एक ही है, भगवान दस नहीं है। वही कभी राम, कभी कृष्ण, कभी शिव, कभी विष्णु, ऐसे रूप लेकर आते हैं। और घट घट वासी है अविनाशी, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। ये आत्मा चेतन सत्ता भी उनका ही है, उनका ही सत्ता है, ये खेल है ना। तो महाप्रभु भी इस तरह से आए हैं एक मनुष्य चित लीला करने के लिए। ये भगवान है। ऐसे ही इनके लीला चरित भी जो चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, वो भी अंतःकरण माया कलमशों से मुक्त होकर के शुद्ध हृदय गठन करने में समर्थ हो सकते हैं। चित्तवृत्ति निर्मल हो जाता है, फिर शुद्ध चित्त में फिर कृष्ण भक्ति उदित होते हैं, है ना। तो इसलिए सुरतंग सुरतंग नित्यं चिंत गीयतंग गीयतंग मुदा चिंततंग चिंततंग भक्तंग चैतन्य चरितामृतम। শোনে বা শুনুক কেহ, শুনিতে শুনিতে সেহ, কি অদ্ভুত চৈতন্য চরিত, কৃষ্ণে উপজায় প্রীতি বুঝিবে রসের রীতি, শুনিলেই বড় হয়। महाप्रभु की ये लीला दिव्य है, दिव्याति दिव्य है। हम लोग बहुत दिन से ये उनके जीवन चरित्र से लेकर के अभी अंतिम स्थिति पर आ गए हैं। उनकी लीला आस्वादन करने के लिए कोशिश की है। खैर ये हम जैसे जो कनिष्ठ अधिकारी, जो कि अनुभव नहीं, कुछ नहीं, साधन नहीं, ऐसे।
साधक के मुख से वो कथा, चिन्मय कथा, वो तो बहुत कठिन, सहज नहीं है। फिर भी हमारे आचार्यों के चरित चर्वण उच्छिष्ट धारण करके हम वर्णन करने के प्रयत्न किए हैं, कर रहे हैं। भूल भ्रांति हो तो सुधीजन हमको क्षमा कर देंगे, क्योंकि क्या करें, मन तो चाहता है कि खूब वर्णन करूं, खूब उनके कथा कीर्तन खूब करूं, लेकिन हमारे तो वो अनुभव नहीं है, वहाँ अनुप्रवेश है नहीं। फिर भी हमारे आचार्यगण जिस तरह से वो मधुर जो आस्वादन किए हैं, लोभ उत्पन्न करते हैं, ऐसे महाप्रभु के अद्भुत चिन्मय जीवन, जीवन शैली। तो महाप्रभु 48 साल प्राकृतिक शरीर धारण करके लीला विनोद किए हैं। प्राकृतिक शरीर तो है नहीं, तो चिन्मय है, लेकिन मनुष्य चित्त शरीर धारण करके 48 साल उम्र तक ये धरित्री में थे। उसके अंदर 24 साल तक संसार जीवन यापन किए हैं, बाल बचपन से लेकर के विवाह कार्य संपन्न, गृहस्थ आश्रम आदि। उसके बाद महाप्रभु अपने स्वयं को प्रकट किए हैं। जहाँ श्रीवास आंगन में महाप्रभु अपने को प्रकाश दिखाए हैं, महाप्रकाश दिखाए हैं, सबको बुला बुला करके अपने स्वरूप को दिखाए हैं, देखो मैं कौन हूँ। फिर जा कर के महाप्रभु संन्यास लेकर चले गए हैं जगन्नाथपुरी। जगन्नाथपुरी जा कर के 6 साल तक महाप्रभु पहले दक्षिण भारत आदि, उसके बाद आकर के vrindavan धाम आदि, काशीपुरी आदि भ्रमण करके समस्त जीव को कृतकृत्य करके और बहुत साधकों के भीतर वो शक्ति संचार करके सबको इस तरह से जागरूक करके वो प्रेम प्राप्ति की शक्ति संपन्न करके वो चेतना शक्ति को जगाते हुए महाप्रभु फिर लौट के आए हैं जगन्नाथपुरी में। तो 24 साल तो संन्यास लेकर आए, फिर 6 साल गमनागमन, बाकी रहा 18 साल। उसके अंदर 6 साल भक्त के साथ आनंद विनोद, कभी यहाँ जाना वहाँ जाना, भक्त लोग आते हैं उस, उस उनके साथ मिल करके वो आनंद भगवान अनुभव किए, भक्त को प्रभु तो आनंद प्रदान किए, प्रभु तो उनको इस तरह से चिन्मय लीला आस्वादन कराए हैं। अब और बाकी जो 12 साल, 12 बरस, ये महाप्रभु गंभीरा लीला, ये 12 साल महाप्रभु एकदम अंतर्मना हो गए। ये 12 साल, 12 साल के बाद एकदम अंतिम समय जो आए हैं, उस समय और एकदम निवृत्त एकांत भाव से महाप्रभु रहते थे, किसी को पहचानते भी नहीं थे, कौन आया कौन गया।
हाँ, बारह साल। ये गंभीरा लीला। इस समय महाप्रभु राधारानी के भाव से भाविता होकर के वो दिव्य विरह उन्मत्त दशा, वो उन्मत्त दशा विलापमय क्रंदन। राधारानी जब कृष्ण मथुरा चले गए तो उनकी विरह दशा उस भाव से भाविता चित्त वृत्ति होकर के महाप्रभु इस तरह से गंभीर एक आनंद, ना जाने कौन अचिंत आनंद सागर में निमग्न रहे, कौन उसका वर्णन करने में समर्थ है। आप महाप्रभु लीला संवरण करेंगे, समय आ गया है। अड़तालीस साल महाप्रभु ये पंचभौतिक उनके चिन्मय शरीर जो मनुष्य चित शरीर धारण करके चौबीस साल भौमलोक में थे। तो हर साल अपने जो प्रेमी भक्तो जगदानंद पंडित उनको महाप्रभु भेजते थे माँ के लिए संदेश, जो माँ दुखी ना हो। ऐसे मातृभक्त, ऐसे मातृभक्त थे भगवान, दिखाए सिखाए हैं, देखो मातृभक्ति कैसे होती है। जगदानंद पंडित को ऐसे कह के भेजते थे, देखो जगदानंद तुम माँ को बोलना ये शरीर तुम्हारा ही अवदान है, हम जो भजन करते हैं जो भी कुछ हम प्राप्त किए हैं तुम्हारा ही अवदान है। हम लोग ये जो शरीर है ना, ये शरीर माँ का then है, ये शरीर बना है पूरा शरीर अनु सब माँ के then है, पिता का दान है बीज स्वरूप, पिता बीज निहित करते हैं और माँ जो खाते हैं उससे एक रस जा करके वो उसके नाभि से उसके संयोग रहता है भ्रूण का, वो धीरे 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 वो जा करके शरीर बनता है। माँ माँ के दिन शरीर पूर्ण होता है, माँ के then है, बीज पिता का then है और शरीर माँ का then है, है ना। ये विश्व सृष्टि भी ऐसे ही है, एक विराट सृष्टि और एक है शरीर सृष्टि, प्रक्रिया एक ही है। हाँ। सर्वभूतेषु कौन्तेय मूर्तयः संभवन्ति या तासां ब्रह्म महज्जनिरहं बीज प्रदपिता। सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्तयः संभवन्ति, ये समस्त जगत में जो मूर्ति बनता है, मूर्ति माने शरीर, आत्मा है अमूर्त, इसका कोई मूर्ति नहीं है, ये चेतन है, आनंदमय है, भगवत अंश है। लेकिन खेलने के लिए उसको शरीर चाहिए, तो वो शरीर देना है ये महामाया, पंचभौतिक अग्नि जल आकाश वायु पृथ्वी पंचतत्वात्मक, इससे बनी हुई ये शरीर है। सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्तय, मूर्ति माने शरीर, एक पुतला, संभवंती माने बनता है। क्या बनता है? शियाल कुत्ता कीटाणु कीट से लेकर के ये बनता है शरीर। ये प्रकृति के देन है। प्रकृति उसकी मातृस्थानीय अहं बीज प्रद पिता, मैं उसमें गर्भधान करता पिता मैं हूँ। इस सृष्टि रचना करते हैं भगवान माया के साथ। यह है भगवान के बहुमूल्य लीला। भगवान इस तरह से समस्त जीव जगत में जीव चैतन्य सत्ता को छोड़ करके हाँ, हर जीव जीव चैतन्य सत्ता माया के द्वारा आवरित होकर के स्वरूप विस्मृत होने के कारण शरीरधारी बन करके शरीर में तदात्मता के कारण वो मानता है मैं शरीर हूँ, भूल जाता है मैं कौन हूँ, मैं जो भगवान की सत्ता ये भुला दिया माया ने। वो संसार क्या है? स्वरूप विस्मृति ही संसार है। आपने स्वरूप भूल गया, मैं चिन्मय दिव्य आनंदमय भगवत अंश हूँ, ये भुला दिया। इस कारण प्रकृति में तदात्मता के कारण शरीर को मान लिया मैं हूँ, मैं शरीर हूँ और शरीर संबंधी वस्तु मेरा है। ये भ्रम है, ये है माया। इसको उलटना पड़ेगा साधन करने के लिए। शरीर मैं नहीं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं। मैं कौन हूँ? ना मैं ठाकुर जी को हूँ, अपने इष्ट जो मानते हैं ठाकुर जी को हूँ और ठाकुर जी मेरे हैं। बस मैं चिन्मय हूँ, मायातीत गुणातीत ईश्वर अंश जीव अविनाशी चेतन अमल सहज सुख राशि। ईश्वर अंश अविनाशी चेतन माने स्वयं स्वतः चेतन, और ईश्वर अंश जीव अविनाशी चेतन अमल, अमल माने माया मल रहित। माया मल माने सत्य रज तम तीन गुण जो है ना, यही है माया, यह है गुणमय कि प्रधान जो है ये तीन गुण सत्य रज तम अमल, ये माया मल रहित माने त्रिगुणातीत। सहज सुख राशि माने शत आनंदमय आत्मा शतंग मैं शत स्वयं आनंदमय। आनंद और आत्मा अलग नहीं है, एक ही है। लेकिन स्वरूप विस्मृति के कारण हम आनंद को भी भूल गया और आनंद हमको ढूंढता है, खुश आकर्षण करता है। मैं ढूंढ रहा हूँ आनंद कहाँ, आनंद कहाँ। तो मृग, मृग जैसे कस्तूरी मृग जैसे भीतर में कस्तूरी होता है ना, तो उसका सुगंध से आमोदित होकर के वन वनांतर भागता है। आनंद कहाँ, आनंद, ये गंध कहाँ से आ रहा है, ये गंध कहाँ से आ रहा है। गंध तो ऐसे अपने भीतर से, अपने भीतर से गंध आ रहा है, उसके भीतर कस्तूरी बन गया ना गंध। और वो सोचता है कि कहाँ से ये गंध आ रहा है, भागता है, फिर भागता है, ढूंढता है। ऐसा ही बद्ध जीवात्मा वो आनंद तो अपने भीतर है, लेकिन अब ढूंढ रहा प्रकृति में, स्त्री में, पुरुष में, ये में, रुपया पैसा दान दौलत, दृश्यमान जगती भोग्य पदार्थ रूप रस गंध, भ्रमित होता है। ये है खेल नाटक तमाशा। ऐसे भ्रमित होकर जीव इस तरह से संसार चक्र में भ्रमित हो रहा है। तो ये शरीर है माँ का देन है, हैं, ये, ये, ये जो वो विराट रचना, तो भगवान जो प्रक्रिया है, यहाँ भी वही एक ही प्रक्रिया है, विराट प्रक्रिया है। सर्वजोनिषु कौन्तेय मूर्तय सम्बन्धिजा तासांग ब्रह्म महज्जनी, उसको जो प्रकृति उसके मातृस्थानीय अहं बीजप्रद पिता, चेतन सत्ता रूप में मैं उसमें ए, अपने चेतन सत्ता संचालित करता हूँ। और शूद्र जो सृष्टि लीला हमारे जो मनुष्य तनु, ये भी ऐसा ही है। पिता का देना है बीज, माँ के देना है शरीर, ये की माँ उनके देना है शरीर। इसीलिए बार बार महाप्रभु कहते हैं जगदानंदो, देखो माँ को कहना हमने बहुत भूल किया है माँ, तुमको दुखी करके हमने संन्यास लेकर के हमने बहुत विडम्बना किए हैं, हम कभी भूलेंगे नहीं माँ, तुम हमको क्षमा कर देना। और बोलना माँ, जब भी तुम, जब भी तुम कुछ भी रसोई करते हो, तुम जब हमको चाहते हो निमाई आकर के एक बार हमारे रसोई खा जाए, हैं, तो तभी मैं जा करके तुम्हारे वो तुम जो बनाते हो मैं स्वीकार करता हूँ, और तुम देखना जो मैं स्वयं जा कर के उसको मैं सेवन करता हूँ। ऐसे माँ को तुम आश्वस्त करना, माँ को दुखी होने नहीं देना, कहना ये निमाई ठीक है, हर समय तुम्हारे चिंतन करते हैं, माँ को सांत्वना देना। ऐसे बहुत तरीका से मातृभक्त, इस महाप्रभु हमारे मातृभक्ति बहुत सिखाए हैं। मातृभक्ति उनके बड़े अवदान है। माँ को जो दुखी करके जो भजन करना चाहते हैं तो वो सिद्धि होना असंभव बात है। ऐसा है, माँ को कम से कम दूर रहने से भी माँ को उपेक्षा नहीं करना चाहिए। कम से कम माँ को उपेक्षा नहीं, माँ को शब्द के द्वारा, वचन के द्वारा कैसी वो उनको प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए। माँ से हमारे सिद्ध बाबा भी एक बार क्या हुआ, बहुत हमारे सिद्ध बाबा जो रामकृष्ण पंडित बाबा, रामकृष्ण पंडित बाबा साधन करते थे गुफा में, वहाँ राघव पंडित की गुफा, वह पुश्री में एक गुफा है, एकदम अंतिम में गिरिराज के अंतिम जो है ना स्थान है, वहाँ पर एक गुफा में रहते थे। माँ आए हैं, तीव्र वैराग्य, कौन किसका माँ है, कौन किसका माँ है, जन्म के पहले कहाँ था हमारे माँ, ये सब ज्ञान है तो भगवान ही है। पिता हमस्य जगत माता तथा पितामह वेदं पवित्रमंकार ऋक्षं यजुर्वच गतिर्भत्ता प्रभु साक्षी शरणं सुहृद सुहृत् प्रभव प्रलय स्थानं निदानं बीजमव्ययं तपाम महमहं वर्ष निगृणामि सृजामि च अमृतंच मृत्युश्च सदृशच्च अहम अर्जुन, सभी मैं हूँ। तो पिता जगत माता, मैं माता मैं हूँ, पिता भी मैं हूँ। तो ये ज्ञान तो भगवान का सेवा करने से सब सेवा हो जाती है। ऐसा नहीं है, जब तक भौम शरीर है तब तक जा कर के शरीर में आत्मबुद्धि है तब तक जा कर के पिता माता को अपने सामर्थ्य अनुसार उनको प्रसन्न करने का प्रचेष्टा करना बहुत जरूरी है। ऐसा कोशिश करना चाहिए। तो इस तरह से महाप्रभु सिखाए हैं मातृभक्ति। हर साल जग, जगदानंद को कुछ सामान आदि दे करके भेजते थे, जाओ तुम हमारे माँ को ऐसे प्रसन्न करो जा करके, माँ के आशीर्वाद हमारे लिए, जो भी हमको भक्ति कुछ भी अगर मिला होगा ये तो माँ का ही then है, माँ तुम्हारी then है, तुम्हारी ये शरीर तुम्हारी है, तो माँ तुम दुखी नहीं होना, तुम्हारी प्रसन्नता ही हमारे प्रगति के एकमात्र कारण है। ऐसे विनम्रता सूचक शब्द के द्वारा माँ के चित्त को प्रसन्न करने के लिए बहुत शब्द समझा बुझा करके जगदानंद को भेजते हैं। जगदानंद गए, ये अंतिम बार जगदानंद जा रहे हैं नवद्वीप। नवद्वीप गए हैं, फिर सब भक्त से मिले हैं। आप सब भक्तों को कहते हैं आप आप लोग नहीं जाना महाप्रभु, आप किसी से मिलते ही नहीं, मिलते भी हैं तो पहचानते नहीं हैं, पहचानते हैं भी तो फिर कोई ऐसे शब्द प्रयोग भी नहीं करते हैं, कभी तो देखते हैं, देख करके रोदन करते हैं, हंसते हैं, ऐसे उन्मत्त दशा, प्रेम विभावित चित्त, राधारानी के भाव दशा में ऐसे भाविता चित्त वृत्ति जो महाप्रभु अभी बाह्य दशा है ही नहीं, ऐसे स्थिति आ गई है। सब भक्त को संदेश देने के लिए गए, आप लोग अब जाना नहीं, आप महाप्रभु को अंतिम स्थिति आ गए हैं जहाँ महाप्रभु कब तक शरीर धारण करेंगे ये कहा नहीं जाता है। ऐसे सबसे मिलकर के जगदानंद माँ से मिलकर के उनकी पत्नी माता विष्णु प्रिया जगन माता विष्णु प्रिया देवी से मिलकर के उनको आश्वस्त करके फिर गए हैं अद्वैत प्रभु के पास। अद्वैत प्रभु के पास गए हैं। अद्वैत प्रभु ने महाप्रभु का खबर पूछा है। अद्वैत प्रभु तो सब जानते हैं, वो भी तो ईश्वर कोटि के पुरुष हैं। हैं, चार अवतार भगवान के अवतार, भगवान जब आए हैं, जैसे वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध चार स्वरूप, तो ऐसे वासुदेव रूप में कृष्ण chaitanyamahaprabhu, संकर्षण बलराम हमारे नित्यानंद प्रभु, प्रद्युम्न अच्युतानंद प्रभु, ना प्रद्युम्न ये वीरचंद्र प्रभु, प्रद्युम्न है वीरचंद्र प्रभु, अनिरुद्ध है अच्युतानंद प्रभु, ये चार स्वरूप में आए हैं। ये प्रेम धर्म प्रचार के लिए ऐसे महाप्रभु अकेला आए हैं ये नहीं, वो प्रेम देने के लिए और सब व्यवस्था करके आए हैं। ऐसे भगवान की शक्ति लेकर के सब ऐसे आए हैं जगत को वो प्रेम प्रदान करने के लिए। जो कभी वो प्रेम वो वस्तु कभी कोई अवतार ऐसे साधारण जीव को इस तरह से वितरण नहीं किए हैं। वो प्रेम गोलक के वो प्रेम राधा कृष्ण जुगल माधुरिमा, निवृत निकुंज में राधा कृष्ण विलास माधुरिमा, माधुरिमा की जो चरम निर्यास भावोल्लासरति, वो उपासना पद्धति मंजरी उपासना, ये पद्धति महाप्रभु कृपा करके जगत जीव को प्रदान करने के लिए अहोहित की कृपा करके महाप्रभु इस युग में अवतीर्ण हुए हैं, है ना। ये महाप्रभु भगवान की विशेष करुणा, विशेष करुणा। तो अद्वैत प्रभु सब जानते हैं। तो जब जगदानंद पंडित वहां से लौटेंगे तो उनके हाथ में एक पत्र दे दिया। पत्र में लिखा है, प्रभु को कहियो हमार कोटि नमस्कार, प्रभु के कहियो तार कोटि नमस्कार, बाउल के कहियो सब लोग हइल बाउल, बाउल के कहियो हाटे ना बिकाए चाउल, बाउल के कहियो लोके हइल आउल, बाउल के कहियो या कहिया से बाउल। ये एक तर्जा, इसका एक निगूढ़ माने है, माने समझना बहुत कठिन है, है ना। ये शब्द एक हियाली का जैसे लिख करके एक पत्र दे दिए हैं जगदानंद के हाथ में, तुम ये महाप्रभु को देना। जगदानंद भी समझ नहीं पाई इसका अर्थ क्या है। बाउल के कहियो, बाउल के कहियो सब लोग हैया से बाउल, बाउल के कहियो, बाउल को कहना, बाउल माने जो पागल प्राय माने एक स्थिति है साधारण साधन अवस्था में, जिसको कहते हैं हमारा माने उच्च स्थिति में, तो बाउल माने जो देहत्व बुद्धि शून्य हो जाते हैं साधन में, उस स्थिति में उसको बाउल कहते हैं। बाउल ऐसा नहीं है। तो बाउल को कहना जो बाजार में और चाउल माने चावल, चावल ये बिकता नहीं है।
बाउल के कहियो हाटे ना बिकाए चावल। बाउल को कहना अब बाजार में वो चावल बिकता नहीं है। बाउल के कहियो सब लोग होइया आउल। बाउल को कहना सब लोग तृप्त हो गए हैं, सब अंतर्मना हो गए हैं, तृप्त हो गए हैं। बाउल को कहियो या कहिया से बाउल, बाउल को कहना या कहे हैं बाउल। जो ये शब्द क्या माने है भाई? जगदानंद बहुत गंभीर हो गए हैं। पीर पत्र वाहक पत्र लेके आए हैं जगदानंद। वहाँ से उस समय पदब्रज पैदल ही चलना होता था। आज से साढ़े पाँच सौ साल पहले कहीं वहाँ तो कोई मार्ग नहीं, चलने का कोई साधन नहीं था। पाँच सौ साल पहले गाड़ी आदि जो ट्रेन फ्रेन गाड़ी टैक्सी ये सब कुछ नहीं था। ये तो ब्रिटिश आने के बाद हमारी ये ट्रेन गाड़ी ये सब इंजन चालित तो जो भी है ये ब्रिटिश लाए हैं। उसके पहले जो बड़े बड़े पैसा वाला थे, बड़े घोड़ा गाड़ी हैं, घोड़ा गाड़ी लेके दूर दूरांतर कहीं जाते थे। ये साधन मार्ग ज़्यादातर चलते थे नदी मार्ग में। इसलिए हमारे देश में बड़े बड़े शहर जो है नदी के किनारे में अवश्य है। बड़े शहर है नदी नहीं है ऐसा कोई शहर है नहीं, कोई शहर है नहीं। देखो तुम चिंता करके, बड़ा शहर है नदी है नहीं। शहर माने नदी हो गए, क्योंकि एकमात्र नदी के मार्ग से ही उस समय बिजनेस करते थे, सब जाते थे इधर उधर कहीं जाना आना। और रास्ता जो स्थल मार्ग है वहाँ पैदल ही जाना पड़ता था ज़्यादातर, नहीं तो घोड़े का गाड़ी या बुग्गी, ये था साधन चलने का एकमात्र साधन। पैदल जाना पड़ता था, जंगल का मार्ग कोई रास्ता नहीं, खूब कष्ट था उस समय। ऐसा करके जगदानंद आए हैं महाप्रभु के सान्निध्य में। आ करके वो पत्र दिए हैं महाप्रभु को। क्या पत्र, क्या पत्र? वहाँ स्वरूप दामोदर राय रामानंद सेन और जो है सब, क्या पत्र लिखा है, क्या पत्र लिखा है? वहाँ लिखा है बाउल के कहियो हमार कोटि नमस्कार, हम्म, बाउल के कहियो सब लोग होइया से बाउल, बाउल के कहियो हाटे ना बिकाए चाउल, बाउल के कहियो सब लोग होइया से आउल, बाउल के कहियो या कहिया से बाउल। आप बड़े बड़े पंडित, दिग्गज पंडित है, स्वरूप दामोदर, राय रामानंद, इन लोग दिग्गज पंडित थे, त्रिकाल दृष्टा ऐसे महापुरुष ऐसे थे। स्वरूप दामोदर, स्वरूप माने महाप्रभु का ही स्वरूप जैसे, इसलिए स्वरूप कहते थे स्वरूप दामोदर। हैं, स्वरूप दामोदर भी पढ़े, जैसे झटका लग गया, क्या बात है, ये शब्द का माने क्या है। महाप्रभु भी देख रहे हैं।
महाप्रभु देख करके महाप्रभु एकदम स्टंड हो गए, अश्रुधारा बहना शुरू हो गया, सब स्तंभित एकदम। राय रामानंद सेन और जितना है गोविंदो रघुनाथ आदि सब, क्या है प्रभु, प्रभु ये क्या शब्द है, प्रभु तो समझ में नहीं आ रहा है, ये क्या शब्द का माने क्या है। बोलता है देखो शब्द का माने तो हमको भी समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि देखो ये जो सब पूजा करते हैं ना, पहले मूर्ति प्रतिष्ठा करते हैं, मूर्ति को आह्वान करते हैं, आह्वान करके पूजा होने का बाद वो मूर्ति को विसर्जन देते हैं। पूजा जब हो जाता है विसर्जन देते हैं। ये हमारे बंगाल में भी ऐसा है, दुर्गा पूजा आदि जो पूजा है ना, पहले तो मूर्ति स्थापना करते हैं, आह्वान करते हैं, यहाँ तिष्ठ यहाँ तिष्ठ आतिष्ठ आदि, फिर जा कर के पूजा होने के बाद विसर्जन देते हैं ठाकुर जी को। बोलता है ऐसे लगता है जैसे पूजा के लिए आह्वान किए हैं, अब पूजा हो गया, अब विसर्जन देने का ही यहाँ कुछ शब्द इसमें दिखता है। खैर हमको इसमें प्रवेश नहीं है। सब स्तंभित हो गए, जान गए हैं ये मतलब क्या है। माने जब महाप्रभु आए नहीं, अद्वैत आचार्य प्रभु आए हैं गोलोकधाम से महाविष्णु अवतार, उस समय भारत की स्थिति बहुत दयनीय स्थिति थी। चारों बौद्ध धर्म की बहुत प्रबलता और बाकी जो वो है अधर्म का प्रचार ज़्यादा, और ज़्यादातर क्षुद्र देवी देवताओं की उपासना में ज़्यादा रुचि लेते थे। ये देवताओं की उपासना ये तो मुक्ति मार्ग नहीं है, मुक्ति मार्ग नहीं है। क्षुद्र देवता, ये देवता, वो देवता, नाना देवता, षष्ठी माता, वो माता, ये ठीक है, अच्छा है, ये तो देवता काम्य वस्तु को प्रदान करते हैं, ये कभी मोक्ष दे नहीं सकते हैं। ज्यापन्न देवता भक्ता जजंत श्रद्धान्विता तेह भी मामेव कौन्तेय जजंत अविधि पूर्वकम। जो दूसरा छोटे देवताओं में भक्तिमान है, पूजा करते हैं, बोलते वो मेरा ही अंश है। अहं हि सर्वजज्ञानां भोक्ता च प्रभुरेव च न तो मम वै जानन्ति तत्त्व न तस्यवन्ति ते। जानति देवव्रत देवान पितॄन् जानति पितृव्रता भूतानि जानति भूतेज्य जानति मज्जाजिनो होपि मम। गीता में क्या ना, जानति देवव्रता, सात्विक राजसिक तामसिक निर्गुण, ये चार प्रकार उपासना के यहाँ हिंट्स दे रहे हैं गीता में। जानती देवव्रता, जो देवलोक का उपासना करते हैं देवलोक जाते हैं, माने स्वर्ग जाते हैं, मुक्ति नहीं।
देवान जानती पितृ जानती पितृव्रता, पितृलोक का उपासना करते हैं, तर्पण आदि करते हैं, पितृलोक जाते हैं, वहां जाके कुछ दिन चैन से निवास करते हैं, लेकिन मुक्ति नहीं, वहां से फिर आना पड़ता है। भूतानि जानती भूतेज्जा, भूत का उपासना करते हैं, वो मरने के बाद भूत प्रेतों के जन्म लेता है, भूतिज्जा है ना, तंत्र मंत्र भूत प्रेत, वो भूत बनता है। भूतानि जानती भूतेज्जा। तो जानती देवव्रता सात्विक उपासना, पितृन जानती पितृव्रता राजसिक उपासना, भूतानि जानती भूतेज्जा तामसिक उपासना, मज्जाजिनो माम, जो मेरा उपासना करते हैं, मेरे को प्राप्ति करते हैं, ये निर्गुण उपासना, ये निर्गुण उपासना हमारा है। वैष्णव मार्ग जो है ये निर्गुण उपासक है ना। तो भगवान उस समय जैसे कलिग्रासित दयनीय स्थिति भारत के उस समय, भारत में ऐसा होता है, बार बार आक्रमण हुआ है, बार बार ऐसे धर्म के ग्लानि, एक धर्म का विशेष प्राधान्यता देखा गया है। सनातन धर्म के बहुत बार ये दयनीय स्थिति आई है, तो भगवान बार बार आए हैं, नाना प्रकार अवतार रूप धारण करके प्रभु इस तरह से सनातन धर्म को रक्षा के लिए बार बार जुग जुग में आए हैं। अद्वैत प्रभु रो रो करके गंगा जल तुलसी दे करके प्रार्थना करते हैं, प्रभु तुम आओ, इस दयनीय स्थिति में सनातन धर्म को रक्षा करो, भक्ति धर्म को रक्षा करो, भक्ति धर्म को रक्षा करो, बचाओ प्रभु बचाओ। हाँ, तो भगवान के अद्वैताचार्य प्रभु के ये रोदन सुन करके भगवान कृष्ण चैतन्य महाप्रभु भगवान अवतीर्ण हुए हैं शची माता के गर्भ धारण में, गर्भ में आकर के धरा धरा भूमि को पवित्र करने के लिए आए हैं। पिता जगन्नाथ मिश्र, माता शची माता आए हैं, है ना। तो तब जाकर के अद्वैताचार्य प्रभु आश्वस्त हो गए हैं। एक दिन भगवान तो अवतीर्ण हो गए हैं, एक दिन अद्वैत आचार्य प्रभु इंतजार कर रहे हैं कि हमारे जो जल तुलसी दे करके हम जिनको आह्वान कर रहे हैं, ये प्रभु कब आएंगे, कब आएंगे, कब आएंगे। जिस दिन आएंगे उस दिन हमारी छुट्टी, और जब तक नहीं आता तब तक हमारे जल तुलसी दे करके हम ये उनकी जो उपासना ये हम छोड़ेंगे नहीं, उनको ला के छोड़ेंगे। तुलसी जल मात्रेण जलस्य चुलिक नमा विक्रीणीते स आत्मनं भक्तव्य भक्त वत्सलो। जो एक दल तुलसी जल दे करके भगवान का उपासना करते हैं, भगवान कहते हैं मैं अपने आत्मा तक बेचने के लिए तैयार हो जाता हूँ तुलसी दल। भगवान छप्पन भोग नहीं चाहते हैं, भक्ति से एकदम हृदय से प्रेम पूर्वक एक गिलास जल और एक दल तुलसी दो। छप्पन भोग भगवान नहीं चाहते, चाहते प्रेम। हैं, तो भगवान अवतीर्ण हुए हैं। एक दिन सब बैठे हैं, सब भक्तों जो जो अल्प कुछ भक्त मंडली सब लेकर के satsang करते हैं अद्वैताचार्य प्रभु। वहाँ कृष्ण चैतन्य महाप्रभु, निमाई पंडित गौरंग जो उनके गृहस्थ का नाम, निमाई, उनके बड़े भाई आए विश्वरूप, विश्वरूप आए हैं अद्वैत आचार्य के वहाँ, उनके यहाँ अध्ययन करते हैं, satsang करते हैं। बालक निमाई नग्न बालक, धूल धूसरित तनु, धूल से लत एकदम शरीर धूल धूसरित हो गया है, घुंघराली केश, ये नग्न बालक आ रहे हैं। शची माता ने भेज दिया, निमाई जा भैया को बुला के ला, प्रसाद पाने का समय हो गया है। तो बालक यही प्रथम बार निमाई भगवान जो अवतीर्ण हुए वो अद्वैत आचार्य प्रभु को दर्शन दे रहे हैं। जब आ रहे हैं बच्चा सुंदर सुंदर अद्भुत सुंदर शरीर माधुरिमा, घुंघराली केश, आकर्ण नेत्र, अद्भुत एक ज्योति छटा तेजपुंज कलेवर, अद्भुत एक आकर्षण शक्ति, जो आकर्षण शक्ति सबका चित्तवृत्ति को हरण करने में समर्थ, ऐसे अद्भुत छटा एक जैसे क्या हृदय को जैसे आकर्षित करके अपने अपने ओर खींच लेने में समर्थ, सब जितना सब दिख रहे हैं एकदम स्तंभित हो गए। क्या जाने क्या शक्ति, क्या आकर्षण शक्ति, कौन सा माधुरिमा, ये तो कुछ पता नहीं, लेकिन सब एक दिव्य आकर्षण अनुभव कर रहे हैं। अद्वैत आचार्य प्रभु भी दिख रहे हैं, कौन है ये बालक, आंख मुदे हैं, मुद करके हंस रहे, हा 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 हा, आ गए आ गए आ गए हमारे प्रभु आ गए आ गए आ गए। निमाई पंडित आए, भैया चलो मैया तुमको बुला रहे हैं, चलो भैया। और सब देख रहे हैं, हाथ पकड़ के विश्व रूप के लिए जा रहे हैं और सब देख रहे हैं, सब कहे सभी स्तंभित हो। और अद्वैत प्रभु की ये शब्द सुन कहते प्रभु ये क्या बात है, ये है कौन बालक? बोले और कुछ समय दिन इंतजार करो, फिर तुम लोग देखोगे, बहुत कुछ लीला देखोगे ये नवद्वीप में, हम अभी नहीं कहेंगे, देखो हमारा काम हो गया, हमारा काम बन गया। तब जाके अद्वैत आचार्य प्रभु छोड़ करके चले गए शांतिपुर में, जहाँ हमको जब बुलाएंगे तभी आएंगे, अब तो हमारा काम बन गया है। ये तो हम लोग वर्णन किए हैं उनके अद्भुत लीला। हम्म, तो महाप्रभु कह रहे हैं ऐसे देवता को आह्वान करते हैं, आप हो गया काम, आप विसर्जन दे रहे हैं, माने आप महाप्रभु कहना चाहते हैं अब हमारा जाने का समय हो गया, अब हम जाएंगे। ये तो नहीं कहें, कहे आप वो देवता को विसर्जन के समय आ गया है। आप हमको भी ये समझ में नहीं आता, ये सब सब गंभीर हो गए। उस दिन से महाप्रभु के जो विरह दशा चरम अवस्था में, आप तो महाप्रभु बस दिन नहीं रात नहीं हर समय राधा रानी की विरह दशा में एकदम ऐसे दीवार में मुंह रगड़ते हैं, हा कृष्ण हा कृष्ण, ऐसी विरह दशा। विरह क्यों, विरह क्यों, विरह में क्या है? भगवान तो आनंदमय है, विरह क्या है? देखो मिलन में जो आनंद है, मिलन में जो एकदम एक तन्मयता, तल्लीनता, उससे भी ज्यादा विरह में। जब विरह दशा आती है ना, जब प्रिया मिलन से दूर रह करके उनके चिंतन में ऐसे, तो उसमें उनके लिए जो तन्मयता और एक अद्भुत एक उनके प्रति द्रवीभूत चित्त वृत्ति, वो मिलन में नहीं। ये शब्द का गम्य है, ये शब्द के द्वारा हम वर्णन कर नहीं पाएंगे। उसमें ये इतना स्थिति इतना प्रबल और ऐसे उत्कंठा व्याकुलता, ये, ये शब्द का अगम्य है। ये दशा विरह दशा, और चित जगत के वो विरह, वो कौन कहेगा, आ, कौन उसका वर्णन का, हम जैसे मूर्ख कहना चाहेंगे तो ये बालक के पास भी उपहासपद होगा, ये तो संभव नहीं है। तो उस दिन से महाप्रभु तीव्र विरह दशा, अब जान गए हैं आप विसर्जन, माने तुम जो तुम जिस कर्म के लिए आए थे वो तो हो गया, चारों ओर सब प्रेम वितरण हो गया, आप तुम जा सकते हो। कहने का मतलब ये है आप तुम जैसे तुम्हारी इच्छा। तो आप महाप्रभु की ये तो रात्रि दिन और दिन नहीं रात नहीं, छीन कलवार कलिवार एकदम छीन पतला दुबला हो गए महाप्रभु। रात्रि में तो जागते हैं और दियाल दीवार में ना मुंह घसते हैं, रगड़ते हैं। एक दिन तो क्या हुआ, ऐसे दीवार अंधकार में उठ करके राधा रानी के विरह दशा में, ना कृष्ण के विरह दशा में राधा रानी के भावे भाविता चित्त होकर के महाप्रभु ऐसे अंधकार में, उसमें बिजली तो थी नहीं, थोड़ा प्रदीप जलाते थे, तो प्रदीप तो रात को बुझा देते हैं साधारणतः, या बुझ गई है ऐसे भी हो सकता है। तो अंधकार में महाप्रभु जा कर के दीवार में मुंह रगड़ रहे हैं, इधर ठोकर खा रहे हैं, उधर ठोकर खा रहे हैं, और स्वरूप दामोदर राय रामानंद कुछ समय के लिए थोड़ा झटका आ गया, और इतने में तो महाप्रभु कहीं तो यहाँ छिल गया, यहाँ छिल गया, मुंह से खून निकलना शुरू हो गया, यहाँ से खून निकलना शुरू हो गया। तो जल्दी करके एकदम बत्ती जलाया, देखो देखो, देखते हैं तो मुझे खूने खून लथपथ हो रहा, कहाँ गिरा क्या हुआ, और और वही विरोध, हा कृष्ण हा कृष्ण, जैसे राधा रानी के विरह दशा। कृष्ण जब vrindavan छोड़ के मथुरा चले गए, राधा रानी की जो भाव दशा, वहाँ वो विरह दशा, उसमें भाविता चित्त होकर के महाप्रभु एक अतीन्द्रिय जगत में एक विरह दशा, अद्भुत दिव्योन्माद दशा प्राप्त होकर के ना जाने कौन भाव में ऐसे अंतर्मना हो गए हैं। सब देख करके बहुत दुखी हो गए, खूब दुखी हो गए। तब से क्या किया जाए, बोलते हैं भाई ऐसा नहीं, आपसे महाप्रभु का साथ चौबीस घंटा एक जन को रहना पड़ेगा, चौबीस घंटा। कौन रहेगा? स्वरूप दामोदर का छोटा भाई है दामोदर पंडित।
छोटा भाई स्वरूप दामोदर, वो कहते हम रहेंगे, हम दिन रात हर समय रहेंगे। तो वो देखो महाप्रभु क्या कहते हैं, महाप्रभु से निवेदन किए। महाप्रभु तो अंतर्मना, कभी कभी थोड़ा बाह्य दशा आती है तो कहते हैं ठीक है, तुम्हारा जो मन से अच्छा लगे करो। तब से क्या करते हैं महाप्रभु जब भीतर में बैठ जाते हैं ना विरह दशा में, हाँ कृष्ण, और राधा भाव में भाविता रहती थी महाप्रभु। हाँ, तो वो दामोदर पंडित, वो अपने शंकर पंडित, शंकर पंडित छोटा भाई शंकर पंडित, दामोदर पंडित नहीं, क्या करते थे महाप्रभु के चरण को अपने वक्षस्थल के ऊपर रखते थे। जैसे महाप्रभु कभी उठ जाए तुरंत वो भी साथ उठ जाएंगे, ऐसे सब समय। और महाप्रभु तो भाव दशा में कौन हमारा चरण पकड़ के बैठा है, ये तो देहात्मबोध तो था ही नहीं उस समय। तो उनके महाप्रभु के पादोपादान कहते थे महाप्रभु को, शंकर पंडित को, हर समय साथ रहते थे। ऐसे विरह दशा माने चरम दिव्योन्माद दशा में महाप्रभु रहते थे। फिर अचानक क्या हुआ, एक दिन महाप्रभु है नहीं, महाप्रभु कहाँ चले गए पता नहीं, पता नहीं, पता नहीं, पता नहीं। कोई कहते हैं महाप्रभु समुद्र में जाकर के लीन हो गए, कोई कहते हैं जगन्नाथ जी में जाके लीन हो गए, कोई कहते हैं टोटा गोपीनाथ में, वहां गोपीनाथ में लीन हो गए। तीनों सत्य है। महाप्रभु जुगपत तीन स्वरूप धारण करके इस तरह से विलीन हो गए। महाप्रभु के पार्थिव जो लीला शरीर है वो किसी को मिली नहीं, कोई पता नहीं। और नित्यानंद प्रभु, अद्वैत प्रभु, ये सब भगवत तनु थे, ये भी इस तरह से विलीन हो गए। कोई किसी को ऐसे शरीर त्यागे नहीं है। ये महाप्रभु के पार्षद जो थे, महाप्रभु अंतर्धान के बारह साल के बाद नित्यानंद प्रभु एक दिन, जगह का नाम क्या महाप्रभु नित्यानंद प्रभु रहे थे, खड़दा, खड़दा में गोपीनाथ, श्याम सुंदर, श्याम सुंदर मंदिर में सब भक्त को बुलाया, आ जाओ तुम लोग, सब लोग आ जाओ, हम कीर्तन करेंगे। सब भक्त मंडली आदि सब आए हैं, खूब कीर्तन के रोल, दोपहर के समय कीर्तन कर रहे हैं। महाप्रभु नित्यानंद प्रभु बरामदा में आए हैं, आ करके हाथ हिला रहे हैं, जब विदाई ले रहे हैं, जैसे खड़े होकर के नित्यानंद प्रभु जैसे क्यों हाथ हिला रहे हैं कोई पता नहीं किसी को।
बोल करके मंदिर में प्रवेश कर गए। मंदिर के द्वार उन्मोचन हुआ, देखते हैं नित्यानंद प्रभु है नहीं, विलीन हो गए श्याम सुंदर में। उसके द्वादश साल पीछे फिर अद्वैताचार्य प्रभु भी इस तरह से सबको बुलाए, कीर्तन मंडली कीर्तन करो, कीर्तन करते हैं। अद्वैताचार्य प्रभु भी आए, ऐसे ही सबको हाथ हिलाए, चिर विदाय, भौम लीला के अवसान, एक अद्भुत चिन्मय दिव्य लीला के एक अवसान घोषणा करते हुए अद्वैताचार्य प्रभु अपने मदन गोपाल में मंदिर गए, दरवाजा बंद हो गया, वहां पर विलीन हो गए। माता जाह्नवा ठाकुरानी हैं, वो गए कामा में आए, यहाँ रामाई ठाकुर को लेकर के कामा में आए, आ करके वहाँ पट बंद हो गया, भीतर में प्रवेश कर गए, वहाँ विग्रह बन के वहीं रह गए। अभी भी वो विग्रह विद्यमान है गोपीनाथ में, वही विग्रह जिस विग्रह जाह्नवा माता वो विग्रह बन गए, कृष्ण के वाम भाग में आकर के खड़े हो गए और दाहिना हाथ में राधा रानी, बायां हाथ में अनंग मंजरी कृष्ण की छोटी बहन ये है। ऐसे सब पार्षद अपने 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 ऐसे, इनका कोई समाधि है नहीं है, इससे नित्य लीला से आए, नित्य लीला में ही चले गए। ये आए हमारा ये हमारे वंशी अवतार महाप्रभु के पार्षद जो अभिराम ठाकुर, अभिराम ठाकुर तो नित्य लीला से आए। एकमात्र एक अद्भुत आश्चर्यमय लीला ये महाप्रभु की लीला में अभिराम ठाकुर, यह है पूर्व लीला में, गोलक लीला में श्रीदाम। एक दिन श्रीदाम कृष्ण खेलते खेलते आंख पिछोली खेल रहे हैं, श्रीदाम का आंख बंद कर दिया, कृष्ण अंतर्ध्यान हो गया, आंख खोला, बहुत समय हो गया, देखते हैं सब लता गुल्म छोटा छोटा, वो वृंदावनी शोभा है नहीं, षड ऋतुवन है नहीं, ओ सब क्या एक अद्भुत, जैसे कौन कौन युग में आ गया। देखते हैं मनुष्य सब छोटे छोटे गए हैं, छोटे छोटे, देखते हैं सब चीज किसान लोग आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, सब गाली गलौज कर रहे हैं, अरे ये कौन सा कली युग आ गया। गए हैं उनके पास, भैया ये कौन सा युग है? बोलते तुम जानते ना कहाँ से आए, सात हाथ लंबा। बोलते हैं ये कौन युग है? बोलते कली युग है। अरे राम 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 राम, कली युग माने युग का परिवर्तन हो गया। कृष्ण चले गए, फिर वहाँ गुफा में समा गए अभिराम ठाकुर। फिर महाप्रभु चिंतन किए हैं, नित्यानंद प्रभु को भेजे, जाओ अभिराम को बुला के लाओ, वो हमारे लिए रो रहे हैं। अभिराम ठाकुर, ये उनके लीला। और नित्य लीला से है, नित्य लीला में जन्म लिए ही नहीं, वहां से एकदम स्वयं आकर के महाप्रभु के साथ लीला प्रकटन किया है अभिराम ठाकुर। महाप्रभु उनके सात हाथ लंबा, माथे में चाटी मार करके साढ़े तीन हाथ कर दिया। अब जानो हमारे साथ लीला। ये भी ये भी नित्य लीला से है। ये भी वहाँ खानाकुल कृष्ण नगर में वहाँ एक मंदिर है जहाँ जा कर के वहाँ वो विग्रह बन गए श्री राम सखा। ये अद्भुत लीला, अद्भुत लीला बारिधि कल्लोल महाप्रभु के चिन्मय दिव्य आनंदमय लीला। लीला कथा क्या कहेंगे, अनंत अपार है। ये तो शुद्ध चित्त जो होता है वही जा करके ये लीला रस किंचित आस्वादन करने में समर्थ हो सकते हैं। नहीं से मादृश जीव कहाँ ये लीला में हमारे अनुप्रवेश कहाँ। सुधीजन ऐसे कृपा करें कि उस लीला आस्वादन करने का किंचित सामर्थ्य योग्यता हम में भी आ जाए। ये आशा लेकर के हम दिन व्यतीत करते हैं। सब भक्त के चरण रस मस्तक में धारण करके ये आशा लेकर के बैठे हैं। आज महाप्रभु की लीला यहीं संपन्न हो। कल हम लोग शिक्षाष्टक संबंध में थोड़ा आलोचना करेंगे। महाप्रभु के शिक्षाष्टक आठ श्लोक जो महाप्रभु ने शिक्षा किए, ज़्यादा महाप्रभु उपदेश किए नहीं है, उनको कोई ग्रंथ रचना है नहीं, तो उस संबंध में किंचित दिग्दर्शन करने का प्रयत्न करेंगे। आज की कथा ही विश्राम। जय जय श्री राधे।